नमस्कार बच्चों, कक्षा दस एक्सरसाइज सात पॉइंट दो, इसका प्रश्न छः हम करने जा रहे हैं। देखो बच्चों, प्रश्न है, यदि बिंदु एक कोमा दो, चार कोमा वाई, एक्स कोमा छः और तीन कोमा पाँच, ये चार बिंदु हैं, इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हैं। देखिए बच्चों, समांतर चतुर्भुज कैसा होता है? इस प्रकार का होता है, इस प्रकार से। मान लीजिए इसका हम नाम रख देते हैं ए, बी, सी और डी, और इनके जो बिंदु हैं, शीर्ष हैं, वो हैं एक कोमा दो, चार कोमा वाई, इसी क्रम में लेने हैं जिस क्रम में लिखे हैं। तो तीसरा होगा एक्स कोमा छः और चौथा बिंदु डी होगा तीन कोमा पाँच। ठीक है बच्चों, ये एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हैं, तो हमें एक्स और वाई निकालना है। बच्चों, समांतर चतुर्भुज की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कुछ उनकी विशेषताएं होती हैं। उनमें पहली ये है कि उनकी आमने सामने वाली भुजाएं बराबर होती हैं, लेकिन भुजाओं की लंबाई निकालने से हमें कुछ भी हासिल नहीं होगा। हम इसमें क्या करेंगे बच्चों, समांतर चतुर्भुजों की एक और विशेषता होती है कि इनके जो विकर्ण हैं, इनके जो विकर्ण हैं वे एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी दो बराबर भागों में बांटते हैं। तो मान लीजिए इनके विकर्ण आपस में मिलते हैं ओ बिंदु पर, और हम ओ बिंदु के जो निर्देशांक हैं वो मान लेते हैं ए कोमा बी। आप विभाजन सूत्र में एक्स वाई लेते हैं, हम बीच वाले में ए बी ले रहे हैं। तो बच्चों याद रखना, क्योंकि यह हिस्सा इसके बराबर है, इसका मतलब इनका अनुपात होगा एक रेशियो एक। अब हम ए सी पर विभाजन सूत्र लगाएंगे। ठीक है बच्चों, ध्यान से समझिएगा। समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं।
इसी प्रॉपर्टी का हम प्रयोग करेंगे। इसका मतलब होगा कि मान लो O के निर्देशांक हैं ए कोमा बी, तो विभाजन सूत्र के अनुसार जो O है निर्देशांक ए कोमा बी वो किसके बराबर होंगे? आशा करता हूं आपको विभाजन सूत्र याद होगा। वो था m one x two plus m two x one, याद है बच्चों? तो देखो एम वन है वन और एम टू भी है वन, क्योंकि अनुपात बराबर है दोनों का, है ना, दोनों बराबर हैं। तो one into x two, x two है x plus one into x one, x one है वन बटा m one plus m two, ठीक है बच्चों, कोमा। इसी प्रकार से m one into y two, m one into y two, y two है छः plus m two, one into y one है दो, वन इंटू टू बटा m one plus m two, ठीक है बच्चों। तो देखिए यहाँ से ए कोमा बी के निर्देशांक आएंगे one into x x plus one into one one बटा वन प्लस वन दो, छः एकम छः प्लस दो एकम दो बटा एक एकम एक, ठीक है बच्चों। इसको हम एक बार आगे और हल हल कर लेते हैं, अगर ये होता है तो x प्लस वन बटा दो, ये तो हल नहीं होगा क्योंकि x में वन प्लस नहीं हो सकता, छः में दो प्लस कर दो, छः प्लस दो आठ बटा एक, आठ को एक से भाग करा आठ, इसका मतलब a कोमा बी के निर्देशांक ये आ गए हैं, ठीक है बच्चों। ये तब आए हैं जब हमने विकर्ण लिया है AC। अब हम विकर्ण लेते हैं BD।
BD के लिए डी के निर्देशांक ये हैं, बी के निर्देशांक ये हैं, इनका जो अनुपात होगा वो भी तो वन बाय वन ही होगा। क्यों? क्योंकि समांतर चतुर्भुज में यह विकर्ण भी तो बराबर बराबर होगा, यानी जितना OD होगा उतना ही OB होगा। इसका मतलब इनका भी जो अनुपात आएगा वो वन इस टू वन आएगा। O के निर्देशांक यही होंगे ए कोमा बी, यानी कि अब हमने जो बी और डी के निर्देशांक देखने हैं, विभाजन सूत्र एक रेशो एक लगाना है। तो विभाजन सूत्र के अनुसार ओ बिंदु के निर्देशांक होंगे ए कोमा बी और ये होगा M one into X two, M one है वन इंटू एक्स टू चार, वन इंटू चार प्लस एम टू है वन इंटू एक्स वन वो है तीन, वन इंटू थ्री बटा M one plus M two comma. इसी प्रकार से M one into Y two, Y two है Y plus M two into Y one, Y one है फाइव बटा M one plus M two, M one M two दोनों ही वन प्लस वन है। ठीक है बच्चों, आइए अब इसे हल करते हैं। लेफ्ट साइड पे ए कोमा बी के निर्देशांक हैं चार एकम चार प्लस तीन एकम तीन बटा एक प्लस एक दो कोमा वाई एकम वाई प्लस पाँच एकम पाँच बटा एक प्लस एक दो। इसे एक स्टेप और हल कर लेते हैं। बराबर चार प्लस तीन होता है सात बटा दो, और यहाँ पे y और फाइव आपस में प्लस नहीं हो सकते तो ऐसे ही रह जाएगा y plus five बटा टू। अब बच्चों ध्यान से समझिएगा जो मैं कहने जा रहा हूँ। देखिए ये भी है ए बी के निर्देशांक और ये भी है ए बी के निर्देशांक। इसको ले लो इक्वेशन वन, इसको ले लो इक्वेशन टू। ध्यान से देखिएगा, ये भी ए कोमा बी के निर्देशांक हैं, ये भी ए कोमा बी के निर्देशांक हैं। तो अगर ये ए बी के निर्देशांक है, ये भी, तो ये दोनों आपस में बराबर होंगे। इसका एक्स निर्देशांक एक्स के बराबर होगा, वाई निर्देशांक वाई निर्देशांक के बराबर होगा। तो यहाँ हम लिखेंगे from equation one and two x निर्देशांक एक्स निर्देशांक के बराबर, यानी ऊपर है x प्लस वन बटा दो, ये बराबर होगा नीचे x निर्देशांक है सात बटा दो के। और इसी प्रकार से y प्लस पाँच बटा दो जो कि y निर्देशांक है, यह बराबर होगा उसके ऊपर वाली इक्वेशन एक के वाई निर्देशांक के बराबर, जो कि है आठ। अब हमें इन्हें हल करना है दोनों को और इनसे हमें x और y की वैल्यूज प्राप्त होंगी। देखिए कैसे, यहाँ पर ये दो से ये दो कट जाएगा क्योंकि दोनों ही नीचे हैं इसलिए कट जाएंगे, बाकी बच जाएगा x प्लस वन बराबर सेवन और यहाँ से x आ गया सेवन, वन इधर प्लस हो रहा है उधर जाके माइनस, तो यहाँ से x की वैल्यू आ गई छः। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार से इसे हल करिए। Y प्लस पाँच, दो इस y प्लस पाँच के साथ भाग हो रहा है, उधर जाएगा तो आठ से गुना हो जाएगा, आठ दूनी होता है सोलह, तो अगले स्टेप में आ जाएगा y सोलह, पाँच इधर प्लस हो रहा है उधर जाके बराबर के उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो y हो गया सोलह माइनस पाँच और सोलह माइनस पाँच होता है ग्यारह। तो हमने x और y का मान देखिए प्रश्न में लिखा था, x और y ज्ञात कीजिए, हमने x और y ज्ञात कर लिया है। तो हमने किया क्या बच्चों, इस प्रश्न में हमने ये देखा कि हमें समांतर चतुर्भुज दिया था और समांतर चतुर्भुज की हमने प्रॉपर्टी यूज करी कि इसके जो विकर्ण है वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी दो बराबर भागों में बांटते हैं, जिससे पता चला कि AO का OC के अनुसार एक रेशियो एक होगा क्योंकि दोनों बराबर हैं, OD का OB के साथ अनुपात एक रेशियो एक होगा। हमने पहले AC विकर्ण लेकर विभाजन सूत्र लगाया, फिर BD विकर्ण लेकर विभाजन सूत्र लगाया, दोनों से ही हमें इस बिंदु के निर्देशांक प्राप्त हुए। हमने इक्वेशन एक और इक्वेशन दो को एक दूसरे के बराबर सिद्ध किया और वहां से हमें x और y की वैल्यू प्राप्त हो गई। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को समझने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहां पर बाकी वीडियोस को भी, बाकी प्रश्नों को भी अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद।